नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों आज की क्लास में हम 9 सितंबर के सारे महत्वपूर्ण करेंट अफेयर डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम पिछले क्लास का सवाल डिस्कस कर लेते हैं। सवाल हमने पूछा था कि हाल ही में हैवी ड्यूटी ट्रक के लिए बी एस सिक्स प्रमाणीकरण हासिल करने वाली पहली वाणिज्यिक वाहन निर्माता कंपनी कौन बन गई है? तो इस कंपनी का नाम है ऑप्शन बी अशोक लेलैंड। आप सभी ने इसका सही जवाब दिया था। और इसी तरह बिल्कुल ध्यान से वीडियो देखा करें। वीडियो के अंत में जो सवाल हम आपसे पूछते हैं उसका जवाब कमेंट बॉक्स में प्लीज़ टाइप करके जरूर दिया करिए। तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे पिछले क्लास में हमने पढ़ लिया है, तो अगर आपने पिछला क्लास नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। करेंट अफेयर अब हमारे वेबसाइट पर भी पढ़ सकते हैं आप, और क्लास से रिलेटेड नोट्स, PDF और अन्य तरह के वीडियोस आपको वेबसाइट और instamojo इन दोनों जगहों पर मिल जाते हैं। एक बार चेक करके आप परचेस कर सकते हैं। दोस्तों जब भी मैं वीडियो बनाता हूं तो वीडियो रात में ही बनाता हूं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया जाता है। लिंक को क्लिक करके आप उस दिन के पूरे करेंट अफेयर को पढ़ सकते हैं, साथ ही PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। कभी-कभी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक नहीं मिलेगा, तो देखिए रात को मैं वीडियो अपलोड कर देता हूं, लेकिन जो लिंक है कभी-कभी मैं सुबह अटैच करता हूं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी रात हो जाता है तो उसके बाद मैं सो जाता हूं। तो एक बार आप शाम को लिंक चेक कर लिया करिए। अगर आपको PDF डाउनलोड करना है तो लिंक शाम को चेक कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए, वहाँ पे भी PDF अपलोड कर दिया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। आज का पहला प्रश्न है कि हाल में किस देश के पूर्व स्पिनर अब्दुल कादिर का निधन हुआ है? देखिए ये जो हैं कौन से देश के थे? पाकिस्तान के थे। इन्होंने 1993 में संन्यास ले लिया था। कितने मैच खेले, आ, क्या इनका रिकॉर्ड रहा है, एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है ये कौन से देश के थे। जनरली जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं सबसे ज़्यादा फोकस मैं उसी चीज़ों पे करता हूँ, आप ध्यान से सुना करिए। पाकिस्तान के ये थे, तिरसठ साल के थे, ठीक है, और ये अपने खतरनाक स्पिन और गुगली के लिए फेमस थे। इन्होंने 67 टेस्ट और 104 एक दिवसीय मैच खेले और टोटल 368 विकेट अपने कैरियर में इन्होंने लिया था। आगे बढ़ेंगे, पाकिस्तान के मैप के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी को पता है कि पाकिस्तान कहाँ पर है। प्रधानमंत्री अभी यहाँ के इमरान खान, राष्ट्रपति आरिफ अलवी, और यहाँ की जो करेंसी है वो भी रुपया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। दूसरा प्रश्न कि हाल ही में चौथवा हिंद महासागर सम्मेलन 2019 कहाँ पे आयोजित किया गया? तो देखिए संस्करण कौन सा है, चौथवा, और ये जो सम्मेलन है कहाँ पे आयोजित किया गया, माले। अब बात करेंगे माले कहाँ पर है, तो माले है मालदीव में। मालदीव की राजधानी है माले।
तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया? माले पे आयोजित किया गया। भारत का प्रतिनिधित्व कौन किया इसमें? एस जयशंकर, विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर। इन्होंने इस सम्मेलन में भारत के, भारत का प्रतिनिधित्व किया। चौथवें हिंद महासागर सम्मेलन 2019 का थीम क्या था, ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए दो तीन पॉइंट है एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो ये हो गया, इस तरह से क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है कि कहाँ पे आयोजन किया गया, कौन सा संस्करण था और इसका थीम क्या था। तो थीम था securing the Indian Ocean region traditional and non traditional challenges. बस ये दो तीन पॉइंट है आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, मालदीव के बारे में डिस्कस करते हैं। तो मालदीव का मैप देखिए, ये जो है ये है मालदीव्स, इसकी राजधानी मैंने आपको बताया माले है और यहाँ पे भी रुपया चलता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने के लिए यूनेस्को ने किस राज्य के साथ समझौता किया? तो यूनेस्को ने हाल ही में राजस्थान के साथ समझौता किया है सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने के लिए। अब ये यूनेस्को क्या चीज़ है उसके बारे में मैं थोड़ी देर बाद आपको बता दूंगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि राजस्थान के बीच एक ऐसा समझौता हुआ है। यूनेस्को और राजस्थान सरकार ने कई कलाकार समुदायों के सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए संगीत, कला और शिल्प रूपों और राज्य की अन्य अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने के लिए ये कदम उठाया है। यह राजस्थान की समृद्ध अमूर्त सांस्कृतिक विरासत पर आधारित पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किया गया एक साझेदारी समझौता है। मतलब यहाँ के कला, पर्यटन, इन सारी चीज़ों को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए ये कदम उठाया गया है। इस परियोजना को जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर और बीकानेर जिलों में लागू किया जाएगा। कौन-कौन से ज़िले में लागू किया जाएगा यहाँ पर आप ध्यान में रख सकते हैं। अब हम देखेंगे यूनेस्को क्या चीज़ है। तो इसका फुल फॉर्म आप याद रख सकते हैं, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. ये होता है यूनेस्को का फुल फॉर्म। संयुक्त राष्ट्र शिक्षण, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन का लघु रूप है, हिंदी में अलग नाम है इसका। यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र का एक निकाय है। इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति तथा संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है। ठीक है, ये इन सारी चीज़ों को सपोर्ट करता है। यूनेस्को के एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं, अमेरिका और इसराइल को छोड़कर। अब इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में इसका मुख्यालय है। यह साक्षरता बढ़ाने वाले कार्यक्रमों को प्रायोजित करता है और वैश्विक धरोहर की इमारतों और पार्कों के संरक्षण में भी सहयोग करता है। इसलिए राजस्थान ने इससे समझौता किया। भारत कब जुड़ा इससे? 1946 में।
अब राजस्थान के बारे में भी हम देखेंगे। राजस्थान देखिए, यहाँ पर राजस्थान है। राजस्थान के जो राजधानी वो है जयपुर। मुख्यमंत्री अभी अशोक गहलोत। भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से अगर आप बात करें तो लोक नृत्य घूमर, ये पूछा जाता है कि घूमर लोक नृत्य कहाँ से संबंधित है, याद रखिएगा राजस्थान। गणगौर पर्व कहाँ से संबंधित है? राजस्थान। राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? घाना पक्षी विहार। टाइगर रिजर्व है मुकुंद हिल्स, रणथंभौर, सरिस्का। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है जो कि राजस्थान में है। लूनी नदी राजस्थान में है और ये एक अनोखा नदी है, विश्व की एकमात्र नदी है जो थल में ही खत्म हो जाती है। जनरली नदी क्या होता है, समुद्र में जाकर मिल जाता है, लेकिन ये एकमात्र नदी है जो भूमि में ही खत्म हो जाता है, समुद्र में नहीं मिलता। एक आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी देना था, मैं भूल गया यहाँ पे। मैंने टेलीग्राम पे एक मैसेज किया था कि जो करंट अफेयर क्लास है अब आपको मंडे से सैटरडे हर दिन मिलेगा। संडे मैंने लिखा था कि संडे भी आपको क्लास मिलेगा। देखिए संडे को क्या होता है, जनरली गवर्नमेंट के जितने भी वेबसाइट होते हैं जहाँ से करंट अफेयर मैं निकाल के ले, लेकर आता हूँ, वो उस दिन कोई भी अपडेट नहीं आता क्योंकि सरकारी छुट्टी होती है और जो भी अच्छे वेबसाइट है वहाँ पे भी अपडेट नहीं आता। तो मंडे टू सैटरडे आपको करंट अफेयर क्लास मिलेंगे। संडे को मैंने ये सोचा है कि संडे को अगर डेटा मिले तो ठीक है, नहीं तो मंडे टू सैटरडे के जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं वो वीकली हम ले सकते हैं। वीकली करंट अफेयर का एक क्लास बन जाएगा जो हम हर संडे को ले सकते हैं। तो एक ऐसा कुछ हम कर सकते हैं। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है वो टेलीग्राम पे मैंने आ, मैसेज कर दिया था, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, वहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं दिया करता हूँ। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, बहुत कम लोग ही करंट अफेयर क्लास देख रहे हैं और मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि इसको बंद ना किया जाए। आपका रिस्पांस अच्छा नहीं आ रहा है फिर भी इसको रेगुलर करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसमें बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। शेयर और लाइक से कुछ पैसे नहीं कटने वाले हैं, तो प्लीज़ आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार है कि हाल ही में किस टेलीस्कोप टेलीस्कोप को ऑस्कर ऑफ साइंस से सम्मानित किया गया? तो टेलीस्कोप टीम ही है ये, ठीक है। टेलीस्कोप वो उसके बारे में थोड़ा डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा तो समझ आ जाएगा। इसका नाम है इवेंट होराइजन। अब इस ऐसा क्यों किया गया है ये हम देखते हैं। हाल ही में इवेंट होराइजन टेलीस्कोप टीम को ऑस्कर ऑफ साइंस से सम्मानित किया गया। ये वही टेलीस्कोप है जिसने ब्लैक होल की पहली तस्वीर ली थी। इवेंट होराइजन टेलीस्कोप टीम में शामिल तीन सौ सैंतालीस वैज्ञानिकों ने ब्लैक होल की पहली तस्वीर जारी की थी, ठीक है। ये जब तस्वीर जारी हुआ था बहुत वायरल हुआ था। अभी तक ब्लैक होल के जितने भी तस्वीर थे वो काल्पनिक थे। तो ये जो टेलीस्कोप है इसका नाम याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्लैक होल की पहली तस्वीर पूरी दुनिया को इन्होंने ही दिखाया था, जिसे फंडामेंटल फिजिक्स में ब्रेक थ्रू पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पुरस्कार को ऑस्कर ऑफ साइंस के रूप में भी जाना जाता है। टीम ने 10 अप्रैल 2019 को ब्लैक होल की तस्वीर प्रकाशित की थी, जो मेसियर आकाशगंगा में सफ़ेद गर्म प्लाज्मा के एक ज्वाला नारंगी प्रभामंडल से घिरा हुआ था। तो अब आपको इस ब्लैक होल के बारे में डिटेल मैंने बता दिया, लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान में यही रखना है कि इस टेलीस्कोप का नाम क्या था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। छठवीं भारत चीन सामरिक आर्थिक वार्ता की मेजबानी कौन करेगा? तो इस वार्ता की मेजबानी कौन करेगा? ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, भारत ही इसका मेजबानी करेगा। और ये जो है दिल्ली में शुरू होगा। भारत दो देशों के बीच बुनियादी ढांचे, ऊर्जा, उच्च तकनीक, संसाधन संरक्षण, फार्मास्यूटिकल्स, नीति समन्वय जैसे क्षेत्रों पर सहयोग के लिए केंद्रित वार्ता की मेजबानी करेगा। इसमें भारतीय पक्ष से इसकी अध्यक्षता नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार करेंगे और चीन पक्ष का नेतृत्व राष्ट्रीय विकास और सुधार आयोग के अध्यक्ष करेंगे। तो देखिए, नीति आयोग के बारे में आपको एक और जानकारी यहाँ पर मिल गई कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष अभी वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? जो भी देश के प्रधानमंत्री होते हैं वो नीति आयोग के अध्यक्ष बन जाते हैं। ठीक है, तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हो गए? अभी हो गए नरेंद्र मोदी। और नीति आयोग का पुराना नाम क्या था? योजना आयोग। तो इतनी सारे पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। चाइना की अगर बात करें तो देख ले मैप में चाइना यहाँ पर है, बीजिंग इसकी राजधानी है, रेनमिनबी मुद्रा है, राष्ट्रपति है जी जिनपिंग। अगला प्रश्न है कि भारतीय सेना किस देश में आयोजित होने वाली टी सेन टी आर दो हज़ार उन्नीस T S E N T R इसका जो है शॉर्ट नेम है, संयुक्त अभ्यास में भाग लेगी। तो ये जो अभ्यास है कहाँ पर होगा? रूस में होगा। ठीक है, भारतीय सेना रूस में आयोजित होने वाली एक बहुपक्षीय अभ्यास T S E N T R दो हज़ार उन्नीस में भाग लेगी। अभ्यास में पाकिस्तान, यहाँ पे हाईलाइट मैं कर रहा हूँ क्योंकि आगे मैं आपको बताऊंगा क्यों कर रहा हूँ। अभ्यास में पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और रूस की सेनाएं भी हिस्सा लेंगी। यह पहली बार होगा जब भारतीय बलों द्वारा किए गए बालाकोट हवाई हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के सुरक्षा बल एक साथ बहुपक्षीय अभ्यास में भाग ले रहे हैं। तो इतने लंबे समय के बाद भारत और पाकिस्तान एक साथ अभ्यास करेंगे, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया था। यह अभ्यास बड़े पैमाने पर अभ्यासों की वार्षिक श्रृंखला का एक हिस्सा है जो रूसी सशस्त्र बलों के वार्षिक प्रशिक्षण चक्र का एक हिस्सा है। ठीक है, ये हर साल होता है। अभ्यास चार प्रमुख रूसी ऑपरेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड्स के बीच होगा। तो अभ्यास कैसे होगा, कौन-कौन से देश हिस्सा लेंगे और कहाँ पर होगा, ये दो तीन पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, रूस देख लेते हैं। रसिया कहाँ पर है मैप में देखिए, ये है इतना जो बड़ा एरिया आपको दिख रहा है वो है रशिया, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा देश है। रूस के प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। रूस की राजधानी है मास्को, मुद्रा है रशियन रबल। क्वेश्चन नंबर सात है कि श्री हरि नटराज किस खेल से खेल से जुड़े हुए हैं? तो आगे मैं बताऊंगा, इनको सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया इसलिए हम इनके बारे में पढ़ रहे हैं। ये किससे संबंधित है? तैराकी से संबंधित है, ठीक है। तो बेंगलुरु के श्री हरि नटराज एक तैराक हैं। हाल ही में उन्होंने तिहत्तरवें Glenmark national senior active championship में सर्वश्रेष्ठ पुरुष तैराक का खिताब जीता। उन्होंने पुरुषों की 100 मीटर बैक स्ट्रोक प्रतिस्पर्धा में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी बनाया। महिलाओं की सरणी में, ये श्रेणी होना चाहिए, महिलाओं की श्रेणी में हरियाणा की शिवानी कटारिया को सर्वश्रेष्ठ तैराक चुना गया। अब बेंगलोर कहाँ पर है? कर्नाटक में है। कर्नाटक के बारे में थोड़ा हम डिस्कस करेंगे। मैप में आप देख सकते हैं ये है कर्नाटक। मुख्यमंत्री है बी एस येदियुरप्पा। कुमार स्वामी कुछ दिन पहले यहाँ के मुख्यमंत्री थे, ठीक है। तो यहाँ कर्नाटक में मुख्यमंत्री का पूरा खेल ही चल रहा था। पहले येदियुरप्पा बने, फिर कुमार स्वामी आ गए, फिर वापस सरकार गिर गई, वे येदियुरप्पा बन गए। तो याद रखिएगा, ये थोड़ा हाईलाइटेड पॉइंट है। राजधानी बेंगलुरु है। कोनार तट जो है कर्नाटक में है। यक्षगान और कोट्टायम ये नृत्य यहाँ पर फेमस है। भारत का पहला टाइगर रिजर्व बांदीपुर जो कि कर्नाटक में है। यहाँ की कुद्रेमुख पहाड़ी पर लौह अयस्क पाया जाता है। महाराष्ट्र से कर्नाटक तक पश्चिम घाट को सह्याद्री कहते हैं। महाराष्ट्र से कर्नाटक तक के जो पश्चिम घाट है उसे सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात महात्मा गांधी या गोरसप्पा जलप्रपात जो कि 225 मीटर ऊंची है, शरावती नदी पर है, ये कर्नाटक में है। कावेरी नदी, तुंगभद्रा नदी इत्यादि नदी कर्नाटक में है और कावेरी नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है। और तुंगभद्रा के बारे में आपको ये याद रखना है कि ये कर्नाटक में है। इसरो का मुख्यालय भी बेंगलोर में है। इसरो ने हाल ही में चंद्रयान टू जो लॉन्च किया था, तो वहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट बता देता हूँ कि विक्रम जो लैंडर था, जो 2.1 किलोमीटर के डिस्टेंस से कनेक्शन, उसका कम्युनिकेशन जो है दिक्कत हो गया था, हम संपर्क नहीं कर पाए। तो अभी हाल ही में उसके बारे में पता लगा लिया गया है, ठीक है। जो ऑर्बिटर था उन्होंने पता लगाया कि एग्जैक्टली उसका लोकेशन कहाँ है। अब संपर्क करने की बार-बार कोशिश की जा रही है, अगर संपर्क हो जाता है तो बहुत अच्छा होगा हमारे देश के लिए। क्वेश्चन नंबर आठ है कि साथी की स्थापना के लिए किस आईआईटी को चुना गया। अब साथी का फुल फॉर्म क्या है? Sophisticated analytical and technical help institute. इसकी स्थापना के लिए किसे चुना गया है? आईआईटी खड़गपुर। अब खड़गपुर कहाँ पर है? खड़गपुर है वेस्ट बंगाल में, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर में विज्ञान व तकनीक विभाग द्वारा साथी की स्थापना की जाएगी। ये जो है सातों दिन 24 घंटे कार्य करेगा। इसके द्वारा देश में विज्ञान आधारित उद्यमशीलता तथा स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जा सकता है। देखिए मैप में पश्चिम बंगाल कहाँ पर है, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, राज्यपाल है जगदीप धनखड़, राजधानी है कोलकाता जिसे हम सिटी ऑफ जॉय के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में स्वच्छता महोत्सव 2019 का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो स्वच्छता महोत्सव 2019 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। अब इस समय पुरस्कार का भी वितरण हुआ, तो किसे किसे कौन कौन सा पुरस्कार मिला ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा। इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने स्वच्छ भारत पुरस्कार प्रदान किए। कौन कौन से पुरस्कार किसे किसे मिला? बेस्ट स्वच्छ आइकॉनिक प्लेस अवार्ड, तो इस पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड जम्मू कश्मीर को प्रदान किया गया। तो अलग से मैंने करेंट अफेयर में आपको इसके बारे में बताया भी था, अगर आपको याद होगा तो। स्वच्छता एक्शन प्लान श्रेणी में स्वच्छ अवार्ड रेलवे मंत्रालय को प्रदान किया गया। स्वच्छता पखवाड़ा अवार्ड रक्षा विभाग को प्रदान किया गया। खुले में शौच तथा व्यवहारिक बदलाव के लिए गुजरात और सिक्किम को पुरस्कार प्रदान किया गया और गंगा ग्राम पुरस्कार उत्तर काशी के बाघोरी गांव को दिया गया है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। आगे बढ़ते हैं, दिल्ली में ये आयोजित हुआ तो दिल्ली के बारे में भी हम पढ़ेंगे। मैप में आप देखेंगे दिल्ली कैसे दिखता है, कहाँ पर है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अभी अरविंद केजरीवाल है, राज्यपाल है अनिल बैजल। तोमर वंश के अनंगपाल ने 736 ईस्वी में दिल्ली का नामक नगर बसाया था जो आगे दिल्ली कहलाई। दिल्ली में कुतुब मीनार है, आप सभी को पता है। तो ये जो कुतुब मीनार है भारत की सबसे ऊंची पत्थरों से बनी मीनार है। इसकी ऊंचाई लगभग बहत्तर मीटर है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसे बनवाया था, शुरुआत किया था, लेकिन अंततः इल्तुतमिश ने इसे पूरा किया। जामा मस्जिद दिल्ली में है और ये भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है। इंडिया गेट दिल्ली में है, जबकि गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। अब आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दस, आज का आखिरी प्रश्न हम देखेंगे। डॉक्टर ऑफ द नेशन का खिताब किसे दिया जाएगा? ये डॉक्टर नहीं, सॉरी डॉटर है। डॉटर ऑफ द नेशन का खिताब किसे दिया जाएगा? डॉटर ऑफ द नेशन का खिताब लता मंगेशकर को दिया जाएगा। अभी कुछ दिन बाद इनका बर्थडे आएगा 28 सितंबर, तो 28 सितंबर को ये 90 साल की हो जाएंगी, तो इस दिन इनको ये सम्मान दिया जाएगा। इस खास मौके के लिए गीतकार और कवि प्रसून जोशी ने एक खास गीत भी तैयार किया है। इन्हें ये खिताब क्यों दिया जा रहा है? इन्हें ये खिताब भारतीय फिल्म संगीत के क्षेत्र में ऐतिहासिक सहयोग के लिए दिया जा रहा है। इससे पहले लता मंगेशकर को और बहुत सारे पुरस्कार मिल गए हैं, उनमें क्या क्या है?
तीन बार नेशनल अवार्ड, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, दादा साहब फाल्के और साथ ही साथ भारत का सबसे बड़ा सम्मान, सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है लता मंगेशकर जी को। आगे बढ़ेंगे, कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार आज हम देखेंगे। हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड में glorious diaspora pride of India नाम की एक पुस्तक का विमोचन नई दिल्ली में किया। हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट इंडिया और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने स्कूल के लिए एआई अधिगम के लिए साझेदारी की। एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता जिसे हम कहते हैं। भारत के उच्चायुक्त विकास स्वरूप ने कनाडा में चौवालीसवें टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2019 में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किया। हाल ही में वरिष्ठ राजनयिक बी बाला भास्कर को नॉर्वे में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इन सारे पॉइंट्स को भी आप याद रखिएगा। आज का सवाल जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है वो ये है कि हाल ही में आ, किस खिलाड़ी ने सबसे कम उम्र में टेस्ट क्रिकेट का कप्तान बनने का रिकॉर्ड बनाया? आपके ऑप्शन है Virat Kohli, Rashid Khan, A B de Villiers या जो रूट। तो प्लीज़ अपने जवाब कमेंट बॉक्स में टाइप करके ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको क्लास अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।